हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHIUPAY में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आज मैं बताऊंगी तिरुपति बालाजी मंदिर के बारे में, आपको संपूर्ण जानकारी दूंगी। वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक subscribe जरूर करिएगा। तो आगे बढ़ते हैं। भारत में कई चमत्कारी और रहस्यमयी मंदिर हैं, जिसमें दक्षिण भारत में स्थित भगवान तिरुपति बालाजी का भी मंदिर है। भगवान तिरुपति बालाजी का चमत्कारी रहस्यमयी मंदिर भारत समेत पूरी दुनिया में ही प्रसिद्ध है। यह मंदिर भारतीय वास्तुकला और शिल्पकला का उत्कृष्ट उदाहरण है। तिरुपति बालाजी मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। यह मंदिर andrepredesh के चित्तूर जिले में तिरुमला पर्वत पर स्थित है। यह भारत के मुख्य तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है। तिरुपति बालाजी का वास्तविक नाम है श्री वेंकटेश्वर स्वामी, जो स्वयं भगवान विष्णु हैं। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक भगवान श्री वेंकटेश्वर अपनी पत्नी पद्मावती के साथ तिरुमला में निवास करते हैं। मान्यता है कि जो भी जो भी भक्त सच्चे मन से भगवान वेंकटेश्वर के सामने प्रार्थना करते हैं, उनकी सभी मुरादें पूरी होती हैं। भक्त अपनी श्रद्धा के मुताबिक यहाँ आकर tirupati मंदिर में अपने बाल दान करते हैं। इस अलौकिक और चमत्कारी मंदिर के कई जुड़े रहस्य हैं, तो उसी के बारे में आज मैं बात करने जा रही हूँ। कहा जाता है कि भगवान वेंकटेश्वर स्वामी की मूर्ति पर बाल जो लग रहे हैं वो बहुत असली हैं। यह बाल कभी उलझते भी नहीं है और हमेशा मुलायम रहते हैं। मान्यता है कि यहाँ भगवान खुद विराजमान हैं। जब मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करेंगे तो ऐसा लगेगा कि भगवान श्री वेंकटेश्वर की मूर्ति गर्भगृह में मध्य में है, लेकिन आप ऐसे गर्भगृह के बाहर आएंगे तो चौंक जाएंगे, क्योंकि बाहर आके ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान की प्रतिमा जो वो दाहिनी तरफ स्थित है। अब यह भ्रम है या कोई भगवान का ही चमत्कार है, इसका तो पता लगाना भी मुश्किल है। मान्यता है कि भगवान के इस रूप में लक्ष्मी जी भी समाहित हैं, जिसकी वजह से श्री वेंकटेश्वर स्वामी को स्त्री और पुरुष दोनों वस्त्र पहनाने की परंपरा है। तिरुपति बालाजी मंदिर में भगवान वेंकटेश्वर की प्रतिमा अलौकिक है। यह विशेष पत्थर से बनी हुई है। यह प्रतिमा इतनी जीवंत है कि ऐसे प्रतीत होता है जैसे भगवान विष्णु स्वयं विराजमान हो। भगवान की प्रतिमा को पसीना आता है, पसीने की बूंदें देखी जा सकती हैं, इसलिए मंदिर में तापमान कम रखा जाता है। श्री वेंकटेश्वर स्वामी के मंदिर में 23 किलोमीटर की दूरी पर एक गांव है, जहां के गांव वाले कोई बाहरी व्यक्ति प्रवेश नहीं करता। इस गांव लोग बहुत ही अनुशासित हैं, नियमों का पालन करके जीवन व्यतीत करते हैं। मंदिर में चढ़ाया हुआ जाने वाला जो दूध हो, दही हो, मक्खन, फल, सभी जो चीज़ें आती हैं वो इसी गांव से ही आती हैं। गुरुवार को भगवान वेंकटेश्वर को चंदन का लेप लगाया जाता है। इनका अद्भुत ही रहस्य सामने आता है कि माना जाता है कि भगवान का श्रृंगार हटाकर स्नान कराकर चंदन का लेप लगाया जाता है और भगवान वेंकटेश्वर के हृदय में माता लक्ष्मी की आकृति भी दिखाई देती है। श्री वेंकटेश्वर स्वामी में एक दिया हमेशा जलता रहता है। सबसे चौंकने वाली बात यह है कि उस दिए में कभी घी नहीं डाला जाता। यहाँ तक कि पता नहीं है कि दीपक का सबसे पहले किसको और किसने प्रज्वलित किया था।
और भगवान वेंकटेश्वर की प्रतिमा पर पचाई कपूर लगाया जाता है, जहाँ कहा जाता है कि यह कपूर किसी भी पत्थर पर लगाया जाता है तो पत्थर के कुछ समय में दरारें पड़ जाती हैं, लेकिन भगवान प्रतिमा पर पचाई कपूर का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। मंदिर के मुख्य दरवाजे पर दाईं तरफ एक छड़ी है। इस छड़ी की मान्यता है कि बाल्यावस्था में इस छड़ी से भगवान वेंकटेश्वर की पिटाई की गई थी, जिसकी वजह से उनकी ठुड्डी पर चोट लग गई थी। तब से आज तक ये ठुड्डी पर शुक्रवार को चंदन का लेप लगाया जाता है ताकि उनका घाव भर जाए। भगवान वेंकटेश्वर की मूर्ति पर कान लगाकर सुने तो ऐसे लगता है जैसे समुद्र या नदी की कोई लहर की आवाज़ आ रही हो। यह भी कहा जाता है कि भगवान की प्रतिमा हमेशा नम रहती है। तो ये पसीने से है या किसी और चीज़ से, वो तो आज तक हमें पता नहीं लगा है। और वहाँ पर बहुत मान्यता है बाल दान करने की। तो क्या मान्यता है, लोग जो होते हैं वो बालों का दान करते हैं। मान्यता है कि बाल दान करने से उनके घर में जितने बाल दान करे जाते हैं धन लक्ष्मी का आगमन रहता है। जितने बाल दान करें हैं उतनी ही लक्ष्मी बढ़ती है। कुछ लोग मानते हैं कि जैसे हम अपना बाल दान करते हैं तो क्या होता है उसमें से जब बाल दान करते हैं तो वो घमंड अपना जो जितना भी अहंकार होता है इंसान का वो अपना सिर से निकाल कर भगवान के चरणों में आ जाता है। तो ये सारी मान्यता हैं जो हमारे पुराणों में लिखी गई हैं। और वहाँ पर इतना सोने का दान चढ़ता है, सबसे मतलब सबसे मालदार मंदिर तिरुपति बालाजी को ही कहा जाता है। वहाँ पर सोने का दान किया जाता है, वहाँ पर बालों का दान किया जाता है, यहाँ तक कि महिलाएं भी और दान करती हैं। और वहाँ पर जो हज़ारों लोग लग रहे हैं, औरत के बाल काटने के लिए औरत लग रही हैं और आदमियों के बाल काटने के लिए आदमी भी लग रहे हैं। वहाँ पर सभी बाल दान करते हैं और कोई उन्हें बहुत आदर के साथ, सम्मान के साथ उन्हें वो करा जाता है। जो बाल दान करते हैं उनका आदर करा जाता है और बड़े अच्छी तरह से उनका स्वागत करा जाता है। तो बहुत मान्यता है बाल दान करने की। और सोना और चांदी भी वहाँ पर दान की जाती है, जैसी जिसकी श्रद्धा हो बहुत दान करते हैं लोग बाग। कहते हैं कि शुरू से ही वहाँ पर सोना चढ़ाया जाता था, इसलिए सबसे मालदार मंदिरों में इसे कहा जाता है, करोड़ों के मंदिरों में इसे दान में माना जाता है। तो यही विशेष जानकारी थी। अब बताते हैं भोग क्या लगता है। तिरुपति बालाजी को हमेशा लड्डुओं का ही भोग लगता है। विशेष गाय के दूध से बनाया जाता है। वहाँ की गाय विशेष ही होती है, उसका नाम होता है पोंगुल। तो वो विशेष गाय के दूध से वहाँ पर लड्डू बनाए जाते हैं, उसी का वहाँ पर भोग लगाया जाता है। अब आप तिरुपति बालाजी जा रहे हैं तो कहते हैं कि आप किसी भी चीज़ से जा सकते हैं। अगर आपका दूर पड़ रहा है तो आप प्लेन से भी जा सकते हैं। और वहाँ से चेन्नई जाने के बाद चेन्नई से आपको वहाँ से वो लेनी पड़ेगी बस वगैरह या कोई भी आपको अपनी वाहन लेना पड़ेगा, वहाँ से आपको तिरुपति बालाजी पहुँचना होता है।
तो बहुत ही अच्छा है, वहाँ पर वीआईपी टिकट भी मिलते हैं। वीआईपी टिकट से बहुत ही जल्दी दर्शन हो सकते हैं आपको। फिर वीआईपी टिकट से भी तीन चार घंटे में आपका नंबर आता है, क्योंकि बहुत ही भीड़ रहती है वहाँ पर। बस आपको ध्यान रखना है कि आप बालाजी का महाराज का दर्शन साक्षात करें। आप बस उन्हीं पर ध्यान लगाएं, क्योंकि बहुत ही जल्दी से धक्का मुक्की में जल्दी से बाहर भेज दिया जाता है। तो बस यही कर रही थी मैं। हैं आप कपिला तीर्थम है वहाँ पर, आप वहाँ पर घूम सकते हैं। इस्कॉन मंदिर है वहाँ पर, बहुत अच्छा मंदिर बना हुआ है, आप वहाँ घूम सकते हैं। कोड़द राम स्वामी मंदिर है, वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान है वहाँ, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो आप घूम सकते हैं। तो टाइम निकाल कर जाइए और वहाँ का आनंद उठाइए, जब भी आपको ये लगेगा कि हम हो के आए हैं। तो वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक subscribe ज़रूर करना, कमेंट में लिखना जय बालाजी महाराज, जय हो।